अंबानी फैमिली अपनी परंपरा से जुड़े रहने के लिए जानी जाती है। दिगज बिजनेसमेन मुकेश अंबानी का परिवार किसी भी पर्फ को बेहत धूमधाम के साथ मनाता है। हर साल की तरह इस साल भी अंबानी फैमिली ने अपने आलिशान महल एंतीलिया में गड़पती बप्पा का स्वागत किया था। अब उनके विसर्जन को बेहत ग्रैंड तरीके से मनाया गया है, जिसकी कुछ जलकिया सामने आई है। आईए आपको दिखाते हैं। दरसल एक सिंतबर 2022 की रात को अंबानी परिवार ने गड़पती बप्पा के विसर्जन का प्रोग्राम रखा था। इस उत्सव में रणवीर और दीपिका को भी देखा गया। सोशल मीडिया पर इसके कई विडियोज वाइरल हो रही हैं, जिनमें दोनों को फूलों से सजे ट्रक में देखा जा सकता है। दीपिका और रणवीर को आपकाश अंबानी, श्लोका अंबानी और राधिका मर्चेंट वह कई अन्य लोगों के साथ देखा गया। विडियो में अभिनेता को फिल्म अगनिपत के गीप देवा श्री गडेशा पर डांस करते देखा जा सकता है, जबकि उनकी पत्नी दीपिका एक बेंच पर बैट कर इस पल को एंजॉय कर रही है। यहां देखे रणवीर और दीपिका का विडियो। हाल ही में गडेश विसर्जन से पहले एंटीलिया में स्थापित बप्पा के दर्शन करने महाराष्ट के मुख्यमंत्री एकनाच शिंदे और उप्मुख्यमंत्री देवेंद्र फणनवीस वो उनकी पत्नी अम्रिता फणनवीस बिजनेसमेन मुकेश अंबानी के घर पहु की कथित गर्ल फ्रेंड राधिका मर्चेट को देख सकते हैं यहां देखे तस्वीरे रनवीर सिंग और दीपिका पादुकोन की बात करें तो उन्होंने अपनी पहली फिल्म गोलियों की रासलीला रामलीला की शूटिंग के दौरान देटिंग शुरू की थी और बाद में दोनों ने 14 नवंबर 2018 को इटली के लेक कोमो में पारंपरिक हिंडू कोकडी और सिख आनन कारज समारोहों में शादी कर ली थी तब से दोनों की ओन स्क्रीन केमिस्ट्री से लेकर उनकी ओफ स्क्रीन बॉन्डिंग और सोशल मीडिया पोस्स अकसर सुर्खियों में रहते है वर्क फ्रंट की बात करें तो रणवीर और दीपिका को आखरी बार कबीर खान की फिल्म 83 फीट में एक साथ देखा गया था इसके अलावा वह रणवीर अगली बार करण जोहर की रोमांटिक ड्रामा फिल्म रॉकी और रानी की प्रेम कहानी में दिखाई देंगे वहर रोहिच शेटी की अपकमिंग फिल्म सरकस में नजर आएंगे अभिनेता के पास तमिल फिल्म अन्या का हिंदी रीमेक भी है दूसरी और दीपिका के पास पाइपलाइन में कुछ दिल्चस्प प्रोजेक्स है वह जल्द ही सिधार्थ आनन्द की फिल्म पठान में शारुक खान और जौन अबराहम के साथ नजर आएंगी इसके अलावा उनके पास रितिक रोशन के साथ फाइटर, प्रभास के साथ प्रोजेक्ट के और अमिताब बच्चन के साथ दे इंटर्म का हिंदी रीमेक भी है